हाट ब्लॉकेज यानि की कॉर्णरी आर्टरी डिजीज इसका मतलब यह कि वो ब्लड बसल जो ब्लड सप्लाई करता है हाट के मसल को उस ब्लड बसल में कभी-कभी ब्लॉकेज आयता है जिससे ब्लड फ्लो ठीक से नहीं हो पाता इसलिए ऐसे पेशन्ट जब वो दौडते हैं या सीविया चलते हैं चड़ते हैं या फिर हेवी कुछ उठाते हैं तो उनको दर्द होने लगता है एंजाइना होता है डिसकंफर होता है ऐसे में डॉक्टर बोलते हैं जो प्लास्टी करा लो बाइपास सरजिरी करा लो लेकिन एक तीसरा इंट्रेविंशन भी है जिसका ना हमें नेचुरल बाइपास नेचुरल बाइपास कोई मेरा बनाएवा कोई मेथर नहीं है ये मेडिकली साबित प्रूबेंड मेथर अलड़ी है जो की MD पर पढ़ाय जाता है और नेचुरल बाइपास मतलब आपका बॉडी खुदी सरजन बनके ब्लोकेज को रिपेर करन रूश को समझाता हूं, असान शब्दों में, जब आप कोई कार खरीते हैं, कार में चार पइया होते हैं, चार पइया के साथ साथ, एक पांच्वां पइया भी मिलता है आपको, जिसे हम बोलते हैं स्टेपनी, उस वगफ तो तो पइया कोई काम नहीं होता, लेकिन वो जो तरह से आपका और मेरा manufacturer यानि की भगवान ने जम्हें में बनाया तो हमारे body में हजारों की तादाद में stepney डाल दिये जिसे हम बोल सकते हैं medical version में collateral arteries ताकि जिन्दिगी की सफर में कई अगर कोई एक blockage कहीं आ जाए तो जो stepney collateral arteries है body उसे use करके आपकी जिन्दिगी की काड़ी को आगे तक ले जाए ये जो collateral arteries होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं microscope से वो आप देख सकते हैं वो network की तरह पूरे body में है unused like the stepney तो जब भी कभी blockage हो चाए वो heart में हो या कहीं और भी हो तो body अकसर उस stepney को use कर लेता है लेकिन body उस stepney को यानि की collateral arteries को use तभी कर सकता है बढ़ाने के लिए body को खास तरह की nutrition क्या हो शकता है तो उस nutrition के मिलते ही body अपना netrioxal production enhance कर देता है जिससे collateral arteries के माधियम से blood vessels which is a blood vessel blood supply होता है to the heart and heart starts functioning like before पहले की तरह जब वो बहुत strong था तो आपको क्या करना है इसके लिए सिर्फ आपको करना है you have to start with D.I.P. diet phase 2 D.I.P. diet phase 2 को अपनाना है अब D.I.P. diet phase 2 क्या है इसके लिए screen पे दिये वे link में जाके आप video देख सकते हैं तो इस video को देखने से D.I.P. diet क्या है और D.I.P. diet phase 2 क्या है वो आपको पज़चल जाए और red mother tomato या चकुंदर इन में से कोई भी एक vegetable लेंगे घुमा फिरा के और उसका करीब 200 से 200 ml juice निका लेंगे fresh juice और उसको पीने में लगने चीए 10 से 15 minute जब पेट भरो तब नहीं जब पेट खाली हो जैसे lunch से पहले या dinner से पहले ऐसे time पे और ऐसा अगर आप एक मेहने तक कर सकते हैं तो on average मैंने देखा है कि it takes only one month और उसके अंदर ही blockage almost चला जाता है अजर कैसे बहुत चला गया बड़ा ही simple है अगर वही वाले activity जिसके करने से आपके एंजाइना होता था यानिकी pain अब अगर उसी activity से pain नहीं हो रहा है इसका मतलब either blockage बहुत छोटा हो चुका है या गायव हो चुका है जब आपको आराम मिल जाए जब pain गायव हो जाए उसके बाद phase 2 DIP diet की जगह अगर आप चाहे तो standard DIP diet पर ही रह सकते हैं for rest of the life number one number two जो green and red juice है उसका काम खतम हो चुका है अगर आप चाहे तो उसको discount new भी कर सकते हैं तो लेकिन DIP diet में रहना जरूरी ही है ताकि इस तरह के problem दूबारा कभी ना हो